नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में, जहां हम आपके लिए लेकर आते हैं न्यू से न्यू जॉब नोटिफिकेशन और अपडेट सबसे पहले। तो दोस्तों, जम्मू एंड कश्मीर पुलिस की तरफ से कल एक वेबसाइट पे एक नोटिफिकेशन अपलोड किया गया था, जो कि वुमेन बटालियन और बॉर्डर बटालियन को लेकर था। तो इसका जो टाइटल था प्रोडक्शन ऑफ डेफिशिएंट Documents. दोस्तों, काफ़ी सारे कैंडिडेट्स को दिक्कत थी और काफ़ी परेशानी आ रही थी, तो आइए जानते हैं पूरा डिटेल में ये वीडियो। तो दोस्तों, वीडियो के साथ अंत तक बने रहिए। तो दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पे न्यू है तो आप हमारे चैनल को सपोर्ट कर सकते हैं, उसको सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं हमारा आज का वीडियो। तो दोस्तों, अगर आप गवर्नमेंट जॉब्स के अलावा प्राइवेट जॉब्स में भी इंटरेस्ट रखते हो, चाहे वो एट्थ पास हो, टेंथ पास हो या फिर ग्रेजुएट लेवल पे हो, तो आप Career With Us channel को सब्सक्राइब कर सकते हैं। ये काफ़ी अच्छा चैनल है, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में होगा, वहाँ से आप इसको सब्सक्राइब कर सकते हैं। इस वीडियो में हम आपके डाउट्स क्लियर करने वाले हैं और नोटिफिकेशन को डिटेल में जानने वाले हैं। तो दोस्तों, यहाँ पे आप देख सकते हैं ऑफिशियल साइट पे पहला जो नोटिफिकेशन था वो अपलोड किया गया, रिक्रूटमेंट बोर्ड की तरफ से निकाला गया था फोर जीरो टू बॉर्डर बटालियन के लिए, जो कि पुलिस हेडक्वार्टर जे एंड के श्रीनगर से ये नोटिफिकेशन रिलीज़ हुआ था। तो दोस्तों, इस नोटिफिकेशन में ये बताया गया था कि जो भी कैंडिडेट्स बिलोंग करते हैं डिस्ट्रिक्ट पुंछ, रजौरी, जम्मू, सांबा, कठुआ, बारामूला, कुपवाड़ा, बांदीपुरा, जी हाँ दोस्तों, जिनके रोल नंबर को अनलिस्टेड किया गया है, इनमें से कुछ ही कैंडिडेट्स हैं जिनके जो रोल नंबर यहाँ पे बताए गए हैं। तो जिन्होंने बॉर्डर बटालियन की जो भर्ती देखी थी उसका फिजिकल एंड्योरेंस टेस्ट को पास किया था। तो दोस्तों, उनके लिए एक नोटिस जारी किया गया है कि आप अपने जो वैलिड रिजर्व्ड कैटेगरी सर्टिफिकेट है वो पुलिस रिक्रूटमेंट बोर्ड यानी कि हेडक्वार्टर में जमा करवाए श्रीनगर और जम्मू में, जो आपकी डेट दी गई है सत्रह सितंबर दो हज़ार इक्कीस से लेकर इक्कीस सितंबर दो हज़ार इक्कीस के बीच में, मतलब आपको टोटल तीन दिन मिलेंगे ये प्रोसेस करने के लिए। तो दोस्तों, ये कौन कैंडिडेट्स करवा सकते हैं, उनके रोल नंबर भी यहाँ पे दिए गए हैं। अगर आप ये पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं तो मैं डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दे दूंगा, आप वहाँ से डायरेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं Telegram से। और यहाँ पे आप देख सकते हैं, ये भी जिन कैंडिडेट्स के यहाँ पे रोल नंबर दिए हैं सिर्फ वही लोग Documents को वेरीफाई कर सकते हैं। और उसके बाद मैं काफ़ी कैंडिडेट्स के जो डाउट्स थे उसको मैं क्लियर करना चाहता हूँ। तो दोस्तों, चलिए कुछ डाउट्स वगैरह क्लियर कर दिए जाएं। तो यहाँ पे सो सबसे पहला जो कमेंट आ रहा है साहिल शर्मा की तरफ से, इन्होंने कहा है कि सर मैंने जनरल कैटेगरी में फॉर्म फिल किया था, क्या मैं अभी ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट जमा करवा सकता हूँ? तो साहिल जी को ये बात बता दें कि अगर आपका जो मतलब पीडीएफ कल आउट हुई है उसमें अगर आपका रोल नंबर है तो आप करवा सकते हैं, नहीं तो ऐसे आप नहीं करवा पाएंगे। अगर आप इससे और जानकारी चाहते हैं तो आप पुलिस हेडक्वार्टर में जा सकते हैं, वहाँ से आप पता कर सकते हैं क्या मैं ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट लगा सकता हूँ। दोस्तों, यहाँ पे जो सेकंड कमेंट है आशीष चौधरी की तरफ से है। यहाँ पे इन्होंने बताया है कि भाई कोई प्लीज़ बता दो अगर किसी को पता है कि Admit Card डाउनलोड कैसे करें या रोल नंबर वापस से मिल जाए।
तो अभी तक आपके जो न्यू एडमिट कार्ड है वो आउट नहीं किए गए हैं। आप अपनी वही पुराने वाली जो लॉगिन अकाउंट है, अपना आईडी डाल के या अपनी डेट ऑफ बर्थ डाल के आप अपने एडमिट कार्ड को डाउनलोड कर पाएंगे। जैसे ही नोटिफिकेशन उसका भी आएगा, आपको अपडेट हमारे चैनल पे मिल जाएगा। तो दोस्तों थर्ड क्वेश्चन यहाँ पे निकल के सामने आ रहा था कि एएलसी सर्टिफिकेट भी सबमिट करवा सकती हैं लड़कियाँ, क्योंकि सिक्सटी परसेंट बॉर्डर वालों की पोस्ट है। तो फ्रेंड्स, जब आपने जो फॉर्म है वो फिल किया था, जैसे बॉर्डर बटालियन के फॉर्म लगे थे स्टार्टिंग में, अगर आपने वहाँ पे एएलसी सर्टिफिकेट नहीं भरा था तो आप एलिजिबल नहीं हो, क्योंकि तभी ही सब कुछ फिल किया जाता है। अगर आपका रोल नंबर नीचे है जो कल पीडीएफ आई है तो आप ज़रूर एलिजिबल हो। तो आप अपने रोल नंबर के हिसाब से देख सकते हैं। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ पे बताया गया कि सर जिनके पास कैटेगरी सर्टिफिकेट नहीं है, जनरल कैटेगरी में फॉल करते हैं, उनके लिए क्या अपडेट रहता है। तो जिन्हों जिनके पास कोई भी सर्टिफिकेट नहीं है उनको कुछ नहीं करना है, उनके लिए एडमिट कार्ड जारी कर दिए जाएंगे। जब भी मतलब जे एंड के पुलिस की तरफ से एडमिट कार्ड जारी करेंगे तो उनको सिर्फ एग्ज़ाम देने ही जाना है एडमिट कार्ड लेकर, उनके लिए कोई भी सर्टिफिकेट नहीं लगाना होगा। तो दोस्तों ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जे एन अली खान की तरफ से। सर मेरे जनरल कैटेगरी है लेकिन मेरा एडमिट कार्ड पे ए एल सी आया है, मेरा रोल नंबर भी आया है। तो दोस्तों इस कैंडिडेट ने क्या किया था कि इसकी जनरल जो कैटेगरी थी इसने कैटेगरी की जगह थोड़ी सी गलती कर दी थी, वहाँ पे ए एल सी कैटेगरी कर दी थी जो कि इसकी नहीं है। तो इसका भी रोल नंबर जो कि कल वाली पीडीएफ में आ गया। तो अब आपको करना क्या होगा कि करेक्शन करवानी होगी। आप हेडक्वार्टर में जा सकते हैं, वहाँ से करेक्शन करवा सकते हैं, नहीं तो आप इनकी ऑनलाइन वेबसाइट पे जाके हेल्प सेंटर से इनको कॉल वगैरह करके ये सब करेक्ट कर सकते हैं, क्योंकि बाद में आपको दिक्कत आ सकती है। तो दोस्तों ये थे जो आज के क्वेश्चन थे। अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा आप हमारे चैनल के साथ जुड़ सकते हैं, क्योंकि जे एंड के पुलिस की तरफ से कोई भी अपडेट निकल के सामने आएगी तो हम आपको जल्दी से जल्दी अपडेट कर देंगे। तो आप हमारा Telegram ग्रुप भी ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में होगा, क्योंकि वहीं पे सबसे पहले पीडीएफ या कोई भी नोटिफिकेशन है वो डाले जाते हैं। तो दोस्तों यही था बस आज का वीडियो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में न्यू अपडेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद जय।